नमस्कार दोस्तों आज का ये वीडियो काफी अलग होने वाला है जी हाँ इंडिया में हर दिन कोई न कोई रेल दुरुखटना होती रहती है लेकिन आज में आपको अमिर्का में हुई रेल दुरुखटना के बारे में बताने वाले हैं जिसमें 40 यात्रियों की दर्दनाक हो जाती है आप अनुमान लगा सकते हो कि इतनी बड़ी रेल दुरुखटना हुई होगी दोस्तों इतनी बड़ी रेल दुरुखटना कैसे हुई और किसकी लापरवाही से 40 यात्रियों को अपनी जान गबानी पड़ती है पूरी जनकारी जानने के लिए आप लोग इस वीड को सुरू करूँ मेरा आपसे आगरा है अगर अभी तक आपने हमारे चनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में पेल आइकन को प्रेस करें थाकि वीडियो की नटिफिकेशन सबसे बले आपको मिलती रहे और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें तो चलिए अपनी वीडियो को शुरू करते हैं दरसल दोस्तो अमिर्का के मिसोरी में दर्दनाथ ट्रेन हासा हुआ है ट्रेन और ट्रट की भीशन टक्कर हो जाती है जिसके बाद ट्रेन के कुछ दिब्बे पट्री से उतर जाते हैं और इस हादसे में 40 यात्रियों की मौत हो जाती है और कई यात्री गंभी रूप से खायल होते हैं खायलों को पास के अस्पताल में भरती कराया गया है ये हादसा सोम बार दोबार करीब 12 वजे की है मीडिया रिपोर्ट्स के नुशार सीटी लॉस एंजलिस से सिकागो तक जाने वाली साथ वेस्ट चीप ट्रेन ट्रेक पर पुर्ब की और जाते समय एक ट्रक से टकरा जाती है जिसके बाद ट्रेन के 5 डिब्बे और 2 इंजन पट्री से उतर जाती है लॉस एंजलिस से सिकागो जा रही ट्रेन में 250 लोग सवार थें जिसमें 40 लोगों की मौत हो जाती है और कई यातरी घायल हो जाते हैं बताया जा रहा है कि मेंडेन सहर की क्रोसिंग के पास ये हादसा हुआ है लोगों को बचाने के लिए रिस्क्यू अप्रेशन लागातार जारी है तो दोस्तो इस वक्त की सबसे बड़ी खबर यही है कि अमिर्का के मिसोरी में एक दर्दनाक हादसा हुआ है जिसमें 40 यातरीयों की मौत हो जाती है तो दोस्तो अमिर्का में हुए इस हादसे के बारे में आपकी क्या राय है आप नीचे कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं आज के लिए बस इतना ही फिर मिलते एक नए वीडियो में एक नए जानकारी के साथ तब तक के लिए जयाहिंद बंदे मात्रम